नमस्कार साथियों, मैं वेद Prakash आपके अपने YouTube channel Prakash study में आपका स्वागत करता हूं। साथियों, आज हम 4 फरवरी 2023 का सेकंड शिफ्ट का पेपर लेके आए हैं, जिसमें आज हम पढ़ेंगे सामान्य हिंदी। साथियों, इससे पहले हम बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र तथा समाज विज्ञान और गणित की वीडियो बना चुके हैं, आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। साथियों, आइए स्टार्ट करते हैं। साथियों, चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक तथा शेयर कर दें। साथियों, हिंदी में सर्वप्रथम गद्यांश पूछा जाता है, जिसमें गद्यांश में आपको पूरा पढ़ने के बाद में इक्यानवे से लेकर निन्यानवे तक के क्वेश्चन के आंसर देने होते हैं और उसके बाद में फिर पद्यांश पद्यांश पूछा जाता है, जिसमें आपको 100 से लेकर 105 तक के क्वेश्चनों के आंसर देने होते हैं। और सामान्य हिंदी में आपको ये 90 से लेकर 120 तक का क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इक्यानवे से लेकर 120 तक। आइए स्टार्ट करते हैं। ये आपके सामने एक गद्यांश है, गद्यांश को पढ़िए और नीचे ऑप्शन क्वेश्चनों को पढ़ के सही आंसर दीजिए। इसमें पूछा है, निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के सबसे उपयुक्त उत्तर वाले विकल्प चुनिए। ये आपके सामने गद्यांश है, गद्यांश आप पढ़िए। आपके लिए 10 सेकंड का टाइम दिया जा रहा है। साथियों, इक्यानवे क्वेश्चन करते हैं, आइए स्टार्ट करते हैं। इक्यानवे में पूछे, इक्यानवे क्वेश्चन में पूछा है, गद्यांश के अनुसार संस्कृति की सकारात्मकता देशवासियों के किन गुणों पर निर्भर करती है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर बताना है। क्वेश्चन नंबर इक्यानवे का सही आंसर क्या हुआ? साथियों, इक्यानवे का ऑप्शन नंबर सेकंड सही हो जाएगा, यानी निपुणता पर। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर बानवे। बानवे में पूछा है, भारत के पश्चिम का भूभाग कैसा है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर बानवे का सही आंसर क्या होगा? साथियों, बानवे का ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी रेतीला। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर तिरानवे। तिरानवे में पूछा है, भौगोलिक दृष्टि से भारत विविधताओं का देश है। भौगोलिक विविधता से तात्पर्य है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। 93 का सही आंसर क्या होगा? साथियों, 93 का ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, यानी जलवायु की विविधता। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर चौरानवे।
चौरानवे में पूछा है, उत्तर दिशा के पर्वतीय भूभाग की सीमा कहाँ से कहाँ तक विस्तृत है? नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के चौरानवे का सही आंसर आपको बताना है। चौरानवे का सही आंसर क्या होगा? साथ ही चौरानवे का ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, यानी पूर्व में ब्रह्मपुत्र और पश्चिम में सिंधु नदी तक। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर पिचानवे। पिचानवे पूछा है, गद्यांश में किस प्रकार की विभिन्नता की बात नहीं की गई है? नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। पिचानवे का सही आंसर क्या होगा? साथ ही पिचानवे का ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी बौद्धिक। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर छियानवे। छियानवे में पूछा है, भारत में अनेक सांस्कृतिक अवधारणाएं विकसित होने का क्या कारण है? नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर छियानवे का सही आंसर क्या होगा? साथ ही क्वेश्चन नंबर छियानवे का ऑप्शन नंबर सेकंड सही हो जाएगा, यानी इनमें पाई जाने वाली विविधता। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सत्तानवे। सत्तानवे में पूछा है, मेघालय शब्द का संधि विच्छेद है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना। क्वेश्चन नंबर सत्तानवे का सही आंसर क्या है? साथ ही क्वेश्चन नंबर सत्तानवे का ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी मेघ प्लस आलय। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर अट्ठानवे। अट्ठानवे में पूछा है, पल्लवित और पुष्पित हुई है, रेखांकित से तात्पर्य है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर अट्ठानवे का सही आंसर क्या होगा? साथ ही क्वेश्चन नंबर अट्ठानवे का सही आंसर ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा, यानी समृद्ध। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर निन्यानवे। निन्यानवे पूछा है, सांस्कृतिक शब्द में तात्पर्य है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर निन्यानवे का सही आंसर क्या होगा? साथियों निन्यानवे में सांस्कृतिक यानी एक इसमें प्रत्यय जुड़ा हुआ है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। साथियों नीचे पद्यांश दे रखा होगा, ये गद्यांश फिर से रिपीट हो गया है। नीचे आपका पद्यांश दे रखा है, जिसमें आपको सौ से लेकर एक सौ पाँच तक के क्वेश्चन देने होंगे। साथियों आपके सामने नीचे पद्यांश है, निम्नलिखित काव्यांश को पढ़कर पूछे गए प्रश्न के उत्तर दीजिए। ये आपके सामने पद्यांश लगा हुआ है, इसे काव्यांश भी कहते हैं। आप इसे पढ़िए और उसके बाद में सौ से लेकर एक सौ पाँच तक के आंसर देने होंगे। आइए स्टार्ट करते हैं, पहले इसे पढ़ लीजिए पूरा।
आइए साथियों स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर सौवा है, सौ में पूछा है, इस काव्यांश में किन दो ऋतुओं की बात कही गई है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर सौ का सही आंसर क्या हुआ। साथियों क्वेश्चन नंबर सौ का ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी बसंत और वर्षा ऋतु की। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर एक सौ एक। एक सौ एक में पूछा है, काव्यांश की किस पंक्ति से पता चलता है कि वसंत ऋतु में चारों ओर सुगंध व्याप्त है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर एक सौ एक का सही आंसर क्या होगा। साथ ही क्वेश्चन नंबर एक सौ एक का ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी डोलती सुरभि राजा घर कोनी कोनी। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख पूछा गया है क्वेश्चन नंबर एक सौ दो। एक सौ दो में पूछा है, द्रगों में पानी द्रगों का अर्थ नेत्र है, ऋतुओं की रानी वर्षा की द्रग कौन हो सकते हैं। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, क्वेश्चन नंबर एक सौ दो का सही आंसर क्या होगा। साथ ही एक सौ दो का ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी मेघ। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर एक सौ तीन। एक सौ तीन में पूछा है, वसंत ऋतु में फूलों का खिलना संभव नहीं होगा यदि, खाली स्थान दे रखा है, उपयुक्त पंक्ति का चयन करें। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के 103 का सही आंसर क्या होगा। साथ ही 103 का ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, यानी सींचो न धरा यदि तुम आंसू के जल से। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 104। 104 में पूछा है, किस विकल्प में सभी शब्द कुसुम के पर्यायवाची हैं। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है, कुसुम के पर्यायवाची कौन कौन से हैं। साथ ही 104 का ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, यानी सुमन, प्रसून और पुष्प। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 105। 105 में पूछा है, राजा अबोध खिले खिलें कचनार कमल से पंक्ति का भाव है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 105 का सही आंसर क्या होगा। साथ ही 105 का ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, यानी चारों ओर नाना प्रकार के फूलों की छटा व्याप्त है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 106। साथ ही 106 में पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सी भाषा भारत के संविधान की अनुसूची में नहीं है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 106 का सही आंसर क्या होगा।
साथ ही 106 का ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, यानी मीजो। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 107। 107 में पूछा गया है, एक शिक्षार्थी कक्षा में अपने अध्यापक की बात को ध्यानपूर्वक सुनती है और अगले दिन प्रदत्त कार्य पूरा करने के लिए अध्यापक की बातों के मुख्य बिंदु लिखती भी है। इस प्रकार के श्रवण को क्या कहा जाता है? नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 107 का सही आंसर क्या होगा? साथ ही 107 का ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, यानी गहन श्रवण। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 108। 108 में पूछा है, एक अध्यापक ने अपने शिक्षार्थियों को दो पहेलियां सुनाई और जोड़ों में बैठकर उनका समाधान खोजने के लिए कहा। एक को कहा कि वह जो भी सोच रही है उसे बोलकर पहेली का हल निकाले और दूसरे को दूसरी पहेली का हल उसी तरीके से ढूंढना है। इस गतिविधि को क्या कहा जाएगा? नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 108 का सही आंसर क्या होगा? साथ ही क्वेश्चन नंबर 108 का ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, यानी सोच कर लिखा गया संलेख, यानी थिंक अलाइड प्रोटोकॉल। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 109। 109 में पूछा है, एक अध्यापक समाचार पत्र से एक गद्य खंड का चयन करती है और उसमें प्रत्येक पांचवें शब्द जो क्रिया शब्द है को हटा देती है और विद्यार्थियों द्वारा इस गद्य खंड में से हटाए गए शब्दों को भरने के लिए एक आकलन कार्य तैयार करती है। इस प्रकार के आकलन कार्य को क्या कहते हैं? नीचे चार ऑप्शन रखें, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 109 का सही आंसर क्या होगा? साथ ही क्वेश्चन नंबर 109 का ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी क्लोज कार्य कहते हैं। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 110। 110 में पूछा है, शब्द भंडार और भाषा के अन्य पहलुओं के शिक्षण अधिगम के लिए अध्यापकों द्वारा प्रयोग में लाई जा रही सामग्री और वस्तुओं को किस रूप में जाना जाता है? नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 110 का सही आंसर क्या होगा? साथ ही क्वेश्चन नंबर 110 का ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी वास्तविक वस्तुएं। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 111।
111 में पूछा है, व्याकरण के शिक्षण अधिगम के लिए कौन सा तरीका आदर्श होगा? नीचे चार ऑप्शन देखें, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 111 का सही आंसर क्या होगा? साथ ही 111 का ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, यानी सहज भाव से चल रहे विमर्श में व्याकरणिक नियमों को प्रस्तुत करना और शिक्षार्थियों को उन्हें पहचानने के अवसर देना। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 112। 112 में पूछा है, लिंग दो किसी पठन सामग्री या बोले गए कथन में कुछ शब्दों की पहचान कर लेता है, परंतु स्वयं से उनका प्रयोग नहीं कर पाता है, इन शब्दों को क्या कहते हैं? नीचे चार ऑप्शन रखें, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना। क्वेश्चन नंबर 112 का सही आंसर क्या होगा? साथ ही 112 का ऑप्शन नंबर दूसरा सही हो जाएगा, यानी निष्क्रिय शब्द संपदा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 113। 113 में पूछा है, रहीम 9 बजे के समाचार प्रतिदिन सुनता है और अपने कुछ मित्रों के साथ कुछ खबरें साझा करता है, इस प्रकार के श्रवण को क्या कहते हैं? नीचे चार ऑप्शन रखें, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 123 का सही आंसर क्या, क्वेश्चन नंबर 113 का सही आंसर क्या होगा? साथ ही क्वेश्चन नंबर 113 का ऑप्शन नंबर सेकंड सही हो जाएगा, यानी विस्तृत श्रवण। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 114। 114 में पूछा है, एक अध्यापक अपनी कक्षा में 10 वाक्यों के अनुच्छेद का श्रुतलेख करवाती है, वह अनुच्छेद को दो बार पढ़ती है और अपने विद्यार्थियों को ध्यानपूर्वक सुनने के लिए कहती है और सुनकर उसे अनुच्छेदों को लिखने के लिए कहती है। शिक्षार्थियों को अनुच्छेद हूबहू नहीं लिखना है, उन्हें अनुच्छेद का सार मुख्य बिंदु ग्रहण करना है। अध्यापक यहाँ पर श्रवण शिक्षण की कौन सी युक्ति अपना रही है? नीचे चार ऑप्शन देखें, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 114 का सही आंसर क्या होगा? साथ ही 114 का ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी शीर्ष पाद उपागम, यानी टॉप आउट, टॉप डाउन। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 115। 115 में पूछा गया है, नीचे कक्षा 8 के विद्यार्थियों के लिए प्रदर्शन कार्य का उल्लेख है, इसे किस तरह का लेखन कहेंगे?
एक जोड़ों में बैठकर चर्चा करो, मुख्य बिंदुओं को लिख लो और विषय के पक्ष तथा विपक्ष के लिए दो दो तर्क देते हुए एक अच्छा लेख तैयार करें। विश्व के सभी देशों को जलवायु परिवर्तन प्रभावित कर रहा है, यह विषय है। नीचे चार ऑप्शन रखें, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना। क्वेश्चन नंबर 115 का सही आंसर क्या होगा? साथ ही 115 का ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, यानी तर्कमूलक लेखन। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 116। 116 में पूछा है भाषा के बारे में कौन सा सही है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 116 का सही आंसर क्या होगा? साथ ही 116 का ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, यानी एक भाषा में कई बोलियां होती हैं। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 170 है। 117 में पूछा है भाषा अधिगम के लिए कौन सी सामग्री प्रमाणिक नहीं है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 117 का सही आंसर क्या होगा? साथ ही 117 का ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, यानी अध्यापक द्वारा कल्पित पाठ्य सामग्री। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 118। 118 में पूछा है निम्नलिखित में से कौन सा भाषा के आकलन हेतु प्रमाणिक जांच कार्य नहीं है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना। क्वेश्चन नंबर 118 का सही आंसर क्या होगा? साथ ही 118 का ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, यानी एक वृक्ष की आत्मकथा लिखो। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 119। 119 में पूछा है राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 भाषा शिक्षा और भाषा अधिगम को किस रूप में वर्णित करती है। नीचे चार ऑप्शन देखें, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 119 का सही आंसर क्या होगा? साथ ही 119 का ऑप्शन नंबर सेकंड सही हो जाएगा, यानी बहुभाषावाद और भाषा की सत्ता। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 120। 120 में पूछा है कक्षा आठ की एक अध्यापक विद्यार्थियों के पांच पांच समूह बनाती है और आंकड़ों को आंकड़ों का संग्रहण, आंकड़ों का विश्लेषण, रिपोर्ट लेखन का कार्य सहयोगात्मक रूप से करने का समूह कार्य देती है। इस गतिविधि को क्या कहते हैं? नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 120 का सही आंसर क्या होगा? साथ ही 120 का ऑप्शन नंबर सेकंड सही हो जाएगा, यानी परियोजना कार्य। साथ ही सामान्य हिंदी के जितने भी क्वेश्चन पूछे गए थे इस वीडियो में सभी हमने कंप्लीट कर लिए हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।